हाई गाईज और वेल्कम बैक टू दी चैनल दीपक यादव एजुकेशन विल्कम टू दी डेली हिंदू न्यूज और एडिटोरियल अनालेसिस ऑफ फोर्थ ऑफ फैबरी 2021 तो गाईज आज है तारिक 4 फरवरी 2021 और है थर्सडे देखेंगे आज का दाहिंदू कंप्लीट न न्यूस पेपर को अनिलाइज करेंगे बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगो इस न्यूस पेपर का PDF चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले डाउलूड करना है टेलिग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपक यादव एजूकेशन एजू केंसी आप लोगो ये चैनल मिल जाएगा ठीक है यहाँ पे आप लोगो क्लिक करना है देखो अगर आप लोगो इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है तो डारेक्ली नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलिग्राम लिंक के नाम से आप लोगो लिंक दे रखा है वहाँ पे आप उ जॉइन करके सब को जहांबे फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, ओके, आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेशन के साथ स्टार्ट करते हैं, तो आज का जो मैप का क्वेशन है, वो आप लोग के लिए है, बोलीविया, ठीके, तो आपको देखना है, बोलीविया कहां पर है, एक्जैक इसकी लोकेशन क्या है, किस किस से बोलीविया अपनी बाउंडरी को शेयर करता है, ये सारी चीज़े अच्छी तरीके से मैप में देखो, देन आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में यहाँ पर टाइप कर देना, जिससे आप लंबे समय तक याद रख पाओगे, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग धीरे दीरे ना, हर एक लेक्चर में एक छोटा सा पोर्शन कवर करते हैं, और मैं वही कंट्री देता हूँ आपको कवर करने के लिए, या मैं वही जगा देता हूँ कि आपको कवर करने के लिए, जो की काफी साथ इंपॉर्टेंट होती है और नीउस के अंदर होती है, ठीके, तो सबसे पहला जो हमारा पेज है, पेज नमबर वन के उपर, यहाँ पे आप पहला एर्टिकल देखोगे, किस चीज़ के बारे में, यहाँ पे मैसिव गैदरिंग हो चुकी है हर्याना के अंदर, हर्याना में आप लोग को मालूम है, डेली में मालूम है क्या सिचुएशन है, Farm Laws के अगेस जो है farmer protest कर रहे हैं अभी आप लोगोंने काफी जादे situation create होती भी देखाई थी 26 जनवरी को गरतंतर दिवस पर बहुत जादे situation create हो चुकी थी ठीके farmers और पुलिस के बीच में काफी tassel भी हम लोगोंने देखा था ठीके उसके बाद यहाँ पर आप क्या situation है situation यह है कि हरियाना के अंदर बहुत जादा gathering हो चुकी है thousand of farmers जो है साथ में आ चुके हैं ठीके और यहाँ पर क्या गुहार है इन सब लोग की मांग यही है कि जो farm laws हैं उनको repeal कर दिया जाए ठीके उनको हटा दिया जाए यह वही पुरानी बात है यह article लगातार जब से farm laws आए है तब से article यहीं पर बैठा हुआ है ठीके यहाँ से हट नहीं रहा है article और यह आने वाले time में अभी रह नहीं है article ठीके तो यह हम लोग पढ़ चुके हैं काफी बार ना उसके बाद जो second article है यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे इसके अंदर क्या बताया गया देखो government notice to twitter on farmer genocide यहाँ पर हुआ क्या था अभी आप लोगों ने देखा दूख farmer protest चल ला है सभी ठीक है इस चीज के बारे में सभी लोग को मालूम है क्या reason है सब कुछ मालूम है ठीक है हमने बहुत बार cover कर लिया बहुत बार ठीक है अगर हम बात करें तो daily business में हम लोग इसको देख रहे है now actually में यहाँ पर बात क्या है कि जो government है सरकार ने यहाँ पर twitter से बोला कि बहुत सारे ऐसी misinformation फैल रही है सोशल मीडिया पर बहुत सारी misinformation चीजे misinformation हो रहा है है trade फैल रहा है किस पर twitter के ओपर तो क्या करें हमारी सरकान है हमारी union government ने twitter को notice किया notice दिया notice बेजा कि भाई जो यह इनके account से अभी के लिए आपर delete कर दिये जाए ठीके account यहाँ पर इनके लिए हटा दिये जाए ठीके चलो सही बात मान ली इसने twitter ने बात मान ली और यहाँ पर क्या करा twitter ने जो इनके accounts हटा दिये थे लेकिन mangalwar को ठीके Tuesday में यानि परसो के दिन क्या करा है twitter ने 250 account को वापस से restore कर दिया है और twitter ने वहाँ से जवाब दिया कि भाई यहाँ पर यह जो platform है यहाँ पर यह जो platform पर जितनी भी चीज़े आई थी यह सब यह इन सम्में कोई भी जो भी चीज़ थी यह violation नहीं कर दिया थी twitter की policy को इस वज़ा से हम लोगों ने 200 accounts को वापस से restore कर दिया है वापस से जिनके account को बंद करा गया था बैं करा जाया था वापस उनको restore कर दिया गया है ठीके क्यों twitter ने अपनी तरफ से जवाब दिया है कि इंटरनेट बंद कर दिया गया था आपको मालूम है 26 जनवरी पर जब यह टसल क्रियेट हुआ था तो उसके बाद से अभी काफी हत्ता काफी जगा पर वापस से restore नहीं करा गया है नव बढ़ते हैं आगे page number second पर आते हैं page number second पर जादा कुछ है नहीं एक ही article है और यहां पर भी एक ही चीज़ आप लोगों पढ़ेनी है इसके अंदर बोला क्या जा रहा है कि जो NGT है NGT का मतलब है National Green Tribunal तो इन्होंने बोला है कि अपना किस से बोला है इन्होंने बोला तो NGT ने बोला कि गोदाम बगरा बनाओ जहां पर इस सिमेंट के कट्टे रखे जाएं क्योंकि इससे काफी जादा air pollution हो रहा है क्योंकि हम लोग क्या करते हैं वहाँ पर जो सिमेंट के कट्टे है उसको वापस से train के अंदर मालगालियों के अंदर लोड करा जाता है उसे काम है जो environment का protection है उसको देखना environment को किस तरीके हम प्रोडेट कर सकते हैं उस तरीके से हाँ पर जिस भी तरीके से प्रोडेट कर सकते हैं NGT step उठाता है दूसरी चीज़ NGT का headquarter कहाँ पर है यह बहुत important चीज़ है NGT का headquarter Delhi के अंदर है तो यह चीज़ भी आप लोग है कि जो महा पंचायत है वो यहाँ पर बैठ रही है किस चीज़ के लिए farm laws को repeal करने के लिए और हर्याना के अंदर thousand of farmers जो है साथ में खटे हुए थे ठीक है यह सब चीज़ हम लोगों ने already discuss कर लिए page 1 के ओपर now यह article है यह भी एक अच्छा article है important article है अगर हम देखें ठीक LCA के लिए contract मिला है LCA मतलब light combat aircraft के लिए हाँ पर इनको contract दे दिया गया है और कितने रुपे की deal है 48,000 करोड रुपे की deal है और यह contract अब पूरा करना है हिंदुस्तान Aeronautics Limited को हिंदुस्तान Aeronautics Limited इस तरीके के जो aircrafts बगरा होता है defense equipment होता है उसको develop करते हैं ठीक है उसको मन आते हैं उसको manufacture करते हैं नाओ यहाँ पर बात करें तो जो तेरवा edition है Aero India का बैंगलूरू के अंदर जो हिंदुस्तान Aeronautics Limited का है उसके बाद अगर हम बात करें इसको contract दिया गया है कि इन्हें 83 light combat aircraft को manufacture करना है जिसमें से आप लोग कहोगे जिसमें से जो तेजस होगा और साथ ही साथ अगर हम बात करें यह सब किसी लिए करवाया जा रहा है Indian Air Force के लिए करवाया जा रहा है ठीक है हमारी Air Force के लिए हम इनको aircraft को बनवा रहे हैं वो इसके बात करें कित्ते रुपे का deal है यह 48,000 करोड रुपे का deal है तो यह भी चीज आप लोग ध्यान रख लेना उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि जो हमारी Defense Minister है राजनात सिंग जी इन्होंने बोला हम प्लान कर रहे हैं कि हम spend करेंगे 130 बिलियन डॉलर ठीक है 130 डॉलर बिलियन कहलो आप लोग यहाँ पर इसको spend करने वाले है military modernization के ओपर यानि military को और जादे modern करने के लिए हम लोग इसको spend करेंगे और आने वाले 7-8 साल के अंदर यह पैसा खर्ज करा जाएगा उससे बाद बात करें तो यह जो हमने अभी order दिया है 83 light combat aircraft के लिए वो 8 साल के अंदर delivery करी जाएगी चिके इसके अंदर इस contract के अंदर कौन कौन से इन 83 में से कौन कौन से हमने aircraft को मगा मैनुफैक्टरिंग करवाई है तो यह जो contract है इसके अंदर 73 तो light combat aircraft तेजस MK1A होने वाले हैं और 10 होने वाले हैं तेजस MK1 trainer aircraft ठीक है जो की training देंगे यह MK1A fighter aircraft होगा ठीक है 73 तो होंगे fighter aircraft और MK1 होंगे trainer aircraft ठीक है तो यह चीज़ आप लोग याद रखना यह चीज़ काफी important हो जाती है और यहां पर इसी के साथ यह वाल आर्टिकल भी हमारा खतम हो जाता है नाव उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे वैसे अच्छा है यहां पर क्या reason है देखो इस ताइप की question बन सकते हैं क्या reason है कि आज के टाइम पर कि हम लोग अपने defense को और जादे बढ़ लेगी ठीक है उसके वाल आर्टिकल अभी page number one के ओपर कवर किया कि twitter ने जो है accounts को delete कर दिया था लेकिन वापस से restore कर दिये गए है नाव यहां पर एक और आर्टिकल आता है यह भी हम बहुत पहले कवर कर चुके हैं अगर आप daily newspaper analysis देखते हो ना तो काफी हद से article जो काफी ह Supreme Court ने बोला इसके अंदर हम लोग बिल्कुल ने intervene करने वाले interfere बिल्कुल हम नहीं करेंगे ठीक है नाव जो यह यूपी का वो law था वो था unlawful conversion of religion ordinance 2020 यानि कि इसके अंदर यह बोला गया था कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को जबरदस्ति उसका धर्म नहीं बदल भा सकता ठीक है इस तरीके का लॉल आया था यूपी उत्तरप्रदेश तो यहां पर इसको काफी जादे आप कह सकते हो इसके लिए protesting तो नहीं कह सकते काफी जादा इस law को क्रिटिसाइज करा गया है सारे authors वगरा इसको क्रिटिसाइज कर चुके हैं काफी editorial हमने cover किये थे है इस law को देखा जा रहा है ठीक है लो उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे कि हैँ कि यहां पर कि वगा सब्सक्ताइज को रिस्टोर करा गया है उसका और एक छोटाइं आर्षी आर्टिकल ये जाँ始म अगर आज के दिन के लिए तो यहाँ पर आपको मालूम होगा शशी थरूर कौन है कॉंग्रेस के MP तो जो शशी थरूर है और साथ काफी सारे senior journalist है यह भाई पहुँच गए Supreme Court यह चले गए Supreme Court क्यों इनके उपर क्योंकि जो शशी थरूर हैं और journalist हैं इनके उपर charges लगा दिये गए कि भाई यह लोग misinformation, conspiracy यहाँ पर create कर रहे है sorry, misinformation फैला रहे है और यहाँ पर आप कहसकते हो कि बहुत सारे sedition के charges लगा दी गए और यह सब क्यों करा गया इनके उपर F.I.R. registered कर दी गए यह पूलिस के द्वारा कि यहाँ पर यह लोग tweet कर रहे हैं fake news फैला रहे है misinform कर रहे हैं लोगों को ठीके तो फिर यहाँ पर इनके उपर F.I.R. कर दिया गया था तो अब यह लोग पहुँच गए Supreme Court क्यों करा गया था क्योंकि Republic Day के बाद जो फिर situation create हुई थी किस topic के उपर इन्होंने जो है F.I.R. तो कर दी गई तो यह लोग जा रहे हैं Supreme Court और Supreme Court पहुच चुके हैं और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह काफी जादे न्यूस के अंदर है तो श्री लंका का ECT यहाँ पर अगर हम बात करें इसका फुल फॉर्म है East Coast Terminal यह के एक पोर्ट है यहाँ पर पोर्ट इसकी पहले डील हुई थी इंडिया के साथ इंडिया जैपैन और श्री लंका कि भई इंडिया जो है इंडिया जैपैन मिलकर डेवलप करने वाले हैं श्री लंका के अंदर यह ECT पोर्ट को लेकिन आप यहाँ पर स्री लंका जो है कर गिया इस बात से स्री लंका ने बोला कि जो यह ECT पोर्ट है इसको खुद ही आपने आप खुद यूनिलेटरल इसको डेवलब करेगा ठीक है आप यह बात अब जैपैन को भी पता चल चुकी है अब जैपैन भी यहाँ पर बीच में था तो जैपैन को भी एक बीच में सा हटा रखा है श्री लंका ने ठीके तो यहाँ पर इसके पारे में थोड़ा सा मपढ़ते हैं लेकिन मैं आपको थोड़ा सा इसका मैप वगरा दिखा देता हूँ जो की काफी important हो जाता है जिससे आपको एक clarity मिलेगी ना यहाँ पर आप लोग यह map देख पाओगे यह उपर है हमारा प्यारा भारत उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे की side आओगे यह मिलेगा southern side में श्री लंका मिलेगा श्री लंका में यह वाला area है Colombo ठीके तो basically जो port है ECT है East Coast Terminal वो यहीं पर है अब यहाँ पर इंडिया सोच रहा था कि भी अपना port बना लेंगे हम लोग अच्छी तरीके से जो है यहाँ पर Japan, इंडिया और स्री लंका मिलका बना लेंगे काफी हद तक जो है इंडिया को help मिलेगी क्योंकि यहाँ से connectivity इंडिया नोशन रीजन में काफी बढ़िया होगी यहाँ पर आप देख पाऊगे connectivity काफी अच्छे से आप लोग देख पाऊगे तो इसी क्वाज़े से इंडिया को थोड़ा बहुत फायदा जरूर होता इस से थोड़ा बहुत भी नहीं कह सकते काफी फायदा होता लेकिन यहाँ पर क्या हुआ श्री लंका ने मना कर दिया कि हम लोग ऐसा नहीं करने वाले ठीक है अगर हम बात करें इसमें थोड़ा सा डीटेल में देखो यहाँ पर अगर हम बात करें कि स्टेक है में भी मुझे सही से याद नहीं है बढ़ यहाँ पर 75% तक जो है स्टेक होलर बन चुका है चायना और चायना नहीं श्री लंका के अंदर डेवलेप किया था अब यहाँ पर वो चायना के हक में बन गया पोर्ट पूरा का पूरा फिर यहाँ पर इंडिया के पास भी ज़ादा स्टेक चला जाएगा हमारे हाथасти ये भी निकल जाएगा ठीक है? आप लोग देख पाऊगे कि लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमारे हाथ से ये भी निकल जाएगा तो यहाँ पर फिर उसके बाद meeting वगरा करी गई थी तो यहाँ पर पहली बाद तो यह news आई थी कि हाँ इंडिया को निकाला जा रहा है इस agreement से यहाँ पर इंडिया को जो श्रिलंका और इंडिया साथ में बिलकर काम नहीं करेंगे लेकिन फिर उसके बाद अभी आप लोग को मालूम है 6 जनवरी को हमारे external affair minister जैशंकर प्रसाद जी गए थे श्रिलंका उन्होंने bad चीज के बाद चीत करी है कि भाई चलो हमें stakeholder नहीं रखेंगे stakeholder आप रख लेना 49% तक stakeholder श्रिलंका रखेगा ये तैह हो गया था अब जब जैशंकर प्रसाद जी आ गए वापस इंडिया तो उसके कुछ दिन बात फिर से यहाँ पर situation create हो गई लोगों ने फिर प्रोटेस्ट किया और यहाँ पर पूरी तरह से फिर श्रिलंका का आया है श्रिलंका का फिर वहाँ पर message आया कि श्रिलंका अकेले ही इस पोर्ट को बनाएगा अकेली इस terminal को बनाएगा और इंडिया का दिल रखने के लिए बोल दिया कि अगर आने वाले टाइम में हम लोग वेस्ट कंटेनर टर्मिनल बनाएगे न तो उसमें हम लोग इंडिया को शामिल कर लेंगे अभी के लिए हम लोग इस्ट कोस जो टर्मिनल है उसे हम लोग खुद डेवलब करने वाले है तो एक तरीके सा बात यह है कि श्रिलंका जो है पूरी तरह से अग्रिमेंट उसे तोड़ चुका है और अगर हम बात करें यह एग्रिमेंट दो लोगों के बीच में नहीं था यह एग्रिमेंट था तीन लोगों के बीच में किस-किस के बीच में श्री लंका, जैपैन और इंडिया के बीच में और जब तीन लोग के बीच में अग्रिमेंट होता है तो हम क्या बोलता है अच्छा दो लोग के बीच में होता है तो बाइलेटरल बोलता है सिंगल होता है यूनिलेटरल तीन होता है तो ट्रेपार्टाइट बोलते हैं ठीक है तो यह याद रखना तो यहाँ पर इन तीनों के बीच में हुआता है यह agreement और यहाँ पर यह agreement अब खतम हो चुका है तो यह चीज आप लोग ध्यान रखना श्रीलंका ने बोला है कि हम लोग खुद अपना port को develop कर अब उसके बाद यहाँ पर आता है next article यह भी एक अच्छ आर्टिकल है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो collection है DNA का ठीक है DNA यानि deoxyribonucleic acid अगर हम DNA का sample collect करते हैं यह एक misuse भी करा जा सकता है इसका किसी भी बंदे का अगर हम लोग sample collect करने तो उसका misuse भी करा जा सकता है यह किसके द्वारा बोला गया यह इनके द्वारा बोला गया यह कौन है यह supreme court के retired judge है इनका नाम है मदन लोकुर तो अगर हम बात करें कि यहाँ पर आप देख पाओगे कि DNA का samples यह सब चीज किसके अंदर है अभी हम लो वो किसी के person का collect कर लिया जाएगा अगर किसी case में investigation चल रही है तो उसमें बंदे का DNA sample की अगर जरूरत है तो उसको collect करा जा सकता है ठीके इस law के अंदर बताया हुआ है इस bill के अंदर नाम यहाँ पर इसी को इसी बात और को रखते वे जो supreme court के judge है इनके बोला कि भाई आप collect तो कर लोगे DNA का sample लेकिन उससे काफी जादा उसका misuse भी हो सकता है उसमें abuse भी हो सकता है ठीके यहाँ पर किसी बंदे की life को खत्रा भी है ठीके उसकी liberty को खत्रा है उसकी privacy को खत्रा है ठीके उसका जो DNA sample है उसको गलत तरीके से इस्तमाल करा जा सकता है जिस वज़ा से उस टेस्टिंग बहुत ही कम होती है approximately आप देखोगे 30 से जो 40 आप कैसकते हो कि DNA experts हैं इंडिया के अंदर 15-18 laboratories हैं हाँ पर और उसके बाद हर साल जो है 3,000 cases होते हैं DNA के ठीक है DNA की टेस्टिंग वाले cases जो है काफी कमी होते हैं 3,000 cases होते हैं लगबग ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें जो यह bill है हमने भी पढ़ा और बिल का main मकसद यह है कि लोगों का जो DNA है उसको collect कर लेना लेकिन कब जब यहाँ पर कोई case चल रहा है किसी के उपर कोई मुजरिम है या फिर कोई victim है या फिर किसी के उपर हमें शक है तो उसका हम लोग DNA लेकर check करा सकते हैं अगर उस case के अंदर requirement है DNA sample की ठीक है तो यहाँ पर यह थी चीज़े और यहाँ पर आपको समझ जाना चाहिए जो judge है इनका basically यही कहना है कि गलत तरीके से भी इस्तमाल हो सकता है DNA का now page number 11 पर advertisement है page number 12 के उपर भी advertisement है आप लोग easily skip कर पाओगे page number 13 पर आप लोग यह वाल article देखोगे इस वाले article को हम editorial के साथ cover करेंगे ठीक है एक editorial दे रखा है फिर उसके बाद उसे पढ़ने के बाद हम लोग यहाँ पर आएंगे इसको cover करने के लिए तो जो department of homeland security chief US के नए है और इनका नाम है Alejandro Mayorkas तो इनका नाम याद रख लेना तो Alejandro Mayorkas नाम है इनका यह एक आप कह सकते हो first Latino और first immigrant और head है DHS के DHS यानि department of homeland security के बना दिये गए है यह directly one day exam में भी पूछा जा सकता है आप से directly question बन सकता है ना उसके बाद यहाँ पर एक article देखने को मिलेगा आप लोगो यह हम लोग world page को cover कर रहा है जो कि दुनियादारी के अंदर article चल ला है ठीक है US ने extend कर दिया अपने US ने एक start nuclear को अपना बढ़ा दिया रशिया के साथ अब यहाँ पर फाइदा क्या होगा कि बही जो tensions है वो कम create होंगी किस चीज को लेकर arms race को लेकर USA और रशिया आपस में नहीं बिढ़ेंगे तो यहाँ पर जो start nuclear treaty थी उसको बढ़ा दिया गया रशिया के साथ ताकि जो relations है उसको थोड़ा बहुत maintain करा जा सके now page number 14 के उपर आएंगे that is business page economics related article आप लोगो यहाँ पर देखने को मिलते हैं तो यहाँ पर आज एक ही article है पढ़ने लायक वो यह है और यहाँ पर क्या बताया गया अभी हम लोगों ने budget के अंदर भी discuss किया इसको कि जो इंडिया का fiscal position है वो काफी जादे बीख है इंडिया fiscal deficit के अंदर चल ला है fiscal deficit के मतलब मतलब यह है जो revenue है वो minus में होगा यानि income है वो अपनी मतलब कम है और जो expenditure है वो plus में रहेगी expenditure जो है वो जादा है आम देनी अठनी खर्चा रूपई है अगर आप वाले time में और जादे हम लोग 2025-26 तक इसको 4% कर दे है क्योंकि आज के time पर कमाई कम हो रही है खर्चे जादे हो रहे है तो इससे growth में आप कह सकते हो development नहीं देखने को growth देखने को नहीं मिलेगी ठीक है और नुकसान देखने को मिलता है obvious सी बात है अगर आप लोग कमा कम रहे हो कमा एक रुपे रहे हो खर्च दो रुपे कर रहे हो तो फिर obvious सी बात है आपका जो account है वो minus में ही चला जाएगा तो इस तरीकी से यहाँ पर चीज़े देखने को मिल जाती है नाव हम लोग चलते है अपने एडिटूरिल की तरफ उससे पहले आज का कार्टून देख लेता है तो कार्टून आप लोग को दिखी रहा होगा यहाँ पर आ गई सरकार और सरकार ने खेतों में लगा दी है उल्टी की ले यहाँ पर आप देखोगा फार्मर नंगे पैर ही यह कार्टून आपको देखने को मिल जाएगा ओके नव बढ़ते हैं अडिटूरिल की तरफ नव यहाँ पर आप देख पाऊगा अडिटूरिल को सबसे पहले तो यह बजट से रिलेटेड अडिटूरिल है इसको हम कवर नहीं करेंगे ठीके क्योंकि हम लोग बजट के ओपर अल्रडी वीडिटूरिल है यह भी बजट से रिलेटेड एडिटूरिल है बजट में क्या करना चाहिए था क्या नहीं करना चाहिए था वही चीज़ हैं यह हम लोग अल्रडी डिसकस कर चुके हैं ऐसे आर्टिकल आते रहेंगे आने वाले टाइम में भी ठीके अब यहां पर हम लोग को एक दो एक दो करके आर्टिकल डेली देखने को मिलने वाला है बजट से रिलेटेड अगर अभी भी आप लोग को बजट के बारे में नहीं मालू है बजट का वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को बजट के वीडियो का लिंक दे रहा हूँ आप महाँ से जाकर देख सकते हो उसके बाद मैयनमार के अंदर क्या सिच्वेशन चल ली है इसको देखेंगे यह मैनमार वाला एक और आर्टिकल आया हुआ है यहाँ पे आप देख सकोगे यह दोनों ही मैनमार के हैं अभी मैने उपर वाला दिखा है और यह वाला भी दोनों मैनमार से रिलेटेड है उसके बाद इसका एक थोड़ा सा ओवर्विव लेंगे यह वाला काफी important तो नहीं है लेकिन यहाँ पे इसका एक ओवर्विव लेंगे और इसके नीचे वाला आर्टिकल important है काफी तो इसको भी हम लोग देखने वाले हैं यह हमारे कल के editorial से आप लोग को मालूम होगा एक military जो है वहाँ पे सरकार ना बनाए रूल और military जो है उसको control करे पूरे के पूरे मैनमार को ठीके ऐसा पहले होता वाँ आ रहा था ठीके पहले military ही control करती थी मैनमार को now military फिर से यही चाहती है कि भाई इसको control करा जाए 2010 के बाद कुछ time तक जो है यहाँ पे राहत मिली 2010 के बाद जो है यहाँ पर आपका सकतो सरकार बगरा बनी थी now फिर से यहाँ पर यह situation create हो गई है और military चाहती है कि वो military rule करे मैनमार के अंदर ठीके अगर हम बात करें 1952 से ही यहाँ पर military rule चल रहा था काफी time तक लगबग 50 साल तक military rule चला था लेकिन उसके बाद यहाँ पर काफी time बाद सरकार बनी थी और यहाँ पर एक party चलती थी NLD करके जिसका नाम है National League for Democracy तो आज के time पर भी जो इसकी leader थी वो है ओंग सुन सुई की ठीके इनका नाम है ओंग सुन सुई की ठीक है यहाँ पर आप देख जखे होगे emergency और coup emergency यहाँ पर military ने action अपना ये लिया है कि पूरे साल के लिए इस बार Myanmar के अंदर emergency लगा दी जा रही है और दूसरी चीज यहाँ पर Myanmar के अंदर तकता पलट भी देखने को मिल रहा है यानि कि जो military है वो अपना रूल लेकर आ रही है और military रूल करने वाली है Myanmar को वापस से यह situation यहाँ पर देखने को मिलेगी अब यहाँ पर military ऐसा कर क्यों रही है क्यों ऐसा यहाँ पर उसके दिमाग में आया है तो यहाँ पर military का यह कहना है कि जो आपकी बार जो election हुए है अभी आप लोग को मारूम होगा पिछले साल नवेंबर के अंदर election हुए है और उसमें से जो ऑंग सुनसुई की है वो जीत कर आई है ठीके NLD party की झाओ तो यहाँ पर यह जीत कर तो आइ तो आई है लेकिन जो military है उसका यह कहना है यहाँ पर गलत तरीके से यह जीती है और election के अंदर बहुत जादे यहाँ पर आप कहसकते हो गलत तरीके से यहाँ पर elections लड़े गए थे तो इसके अंदर military के दोरा ये बोला गया नाव उसके बाद दो यहाँ पर यह military आचुकी है मैदान के अंदर और पूरी तरह से अपना इनोंने डेरा जमा रखा है और जो अभी हमने article देखा था उसके अंदर यह था कि जो NLD की यहाँ पर लीडर है ठीके जो की अभी जीती भी थी यहाँ पर NLD की लीडर कौन है Aung San Suiki ठीके मैंने भी आपको बताया इनको रिमांड पर ले लिया है इनको आज के डाएं पर परिशानी आ हो रही है इनको परिशान करा जा रहा है अभी आप लोग को देख पाओगे कि जो मैंनमार के अंदर आप यह सिच्वेशन है, मिलिटरी यह बोर ली है लोगों से यह कहा जा रहा है कि आप लोग प्रोटेस ना करा जाए आप लोग प्रोटेस ना करो घर में रहो और NLD की जो लीडर है आउंग सुन सुई की, जो की मैंनमार की लीडर थी आज के टाइम पर, उनको भी रिमांट पर ले लिया गया है तो आज के टाइम पर सिच्वेशन आप समझ सकते हो क्या हो रही है मैंनमार के अंदर और अलग-अलग कंट्रीज जो है अपना concern दिखा रही है, पने चिंता दिखा रही है और काफी आप कह सकते हो नराज भी है मैंनमार को लेकर चाहे वो USA हो, इंडिया हो ये सभी कंट्रीज आज के टाइम पर काफी नराज है मैंनमार से और वो भी इसके step से क्योंकि हम लोग ये नहीं चाहते कि हम मैंनमार का रूल आए कभी भी किसी भी कंट्रीज के अंदर तो यहाँ पर ये थे आर्टिकल्स हम लोगों ने दोनों मैंनमार से रिलेटिड है ये इसके पीछे का आपका सकते हो explanation था यही सारी चीज़ा आप लोगो बताई भी है कि पहले मैंनमार का सारी मिलिटरी का रूल चलता था फिर उसके बाद यहाँ पर बदल गया देन उसके बाद लीडर आए फिर उसके बाद यहाँ पर काफी टाइम तक situation चली अभी यहाँ पर फिर से हम लोगो यह situation देखने को मिल रही है कि भाई जो military rule आ रहा है क्यों आ रहा है मैंने आपको इसके पीछे का reason बता दिया इसके बाद यहाँ पर आप लोग एक article देख पाऊगे यहाँ पर क्या बताया गया जो USA और India है दोनों में अगर हम बात करें political forces की वज़ा से यानि कि politics की वज़ा से राजनीती की वज़ा से काफी साधी चीजे हम लोगों को देखने को मिली है क्योंकि यहाँ पर आप देख पाऊगे 26 जनवरी पर Republic Day पर इंडिया के अंदर बवाल देखने को मिला था और USA के अंदर election से दो दिन पहले हाँ sorry एक हफते पहले US Capitol Hill के तरफ यहाँ पर protest देखने को मिला था लोगों ने खुब protest किया था ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह काफी दाद Republic Day के अंदर violence देखने को मिला है यहाँ पर कही ना कही जो है politics जो है यहाँ पर घुश जाती है इसके अंदर और जो है country के अंदर यह नहीं politics की वज़ा से यह सारी situation create हो रही है democracy आप कर सकते हो बरबाद होती भी नजर आ रही है तो ऐसी हम लोगों ने अभी USA के अंदर situation देखी थी ऐसे हम लोगों ने इंडिया के अंदर देखिए article important नहीं है बड़ यहाँ पर एक overview आप लोगों को मालूम होना चाहिए इसका उके नाव उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे यह वाल article काफी important है यहाँ पर यह बताया गया है कि भाई हम लोगो जरूरत है हम लोग किस तरीके से जो left wing extremism होता है LWE जिसे हम बोलता है इनको हम लोग completely खतम कर सकें क्योंकि आज के टाइम पर एक situation create हुई है अभी हम लोगों ने November 2020 में हमारे एक assistant commandant थे जिनका नाम है Nikil P. भाले राओ तो इनकी death हो गई है इनको मार दिया गया है ठीके तो यहाँ पर इनकी death होई तो उसी की वैसे यहाँ पर यह article आया हुआ है अब यहाँ पर यह इनके द्वारा यह सारे काम करा गया है left wing extremism left wing extremism मतलब कि यहाँ पर ऐसे लोग जो अनो सब चीच त्याग देते हैं या फिर इनकी जो जमीन वगएर चीन ली जाती है ना फिर यह इनसान जो है frustration में आकर बंदूख पकड़ लेता है और उसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ जाता है और इस इस इनसान को अपनी जान की परवा भी नहीं होती है left extremism situation देखने को बिलिए यानि कि पहले की बात कर रहा हूँ है 2008 की 2008 में भी 80 जो CRPF के जमान थे Central Reserve Police Force के 36 गड़ के अंदर उनकी भी जान चली गई थी क्योंकि वहाँ पर भी landmine blast हुआ था और यह सब कौन करता है वो करता है left wing extremism ठीके तो यहाँ पर इनके द्वारा ये काम करा गया था पहले भी उस टाइम पर जो union home minister थे हमारे वो थे पीछ हितंबरम साब और यहाँ पर इनोंने ये situation होने के बाद काफी सारे CRPF जमानों को फैला दिया था काफी सारे affected states पर आपसे question बन सकता है left wing extremism जो है काउन काउन से states में जादा तर देखने को मिलता है तो फिर यहाँ पर 36 घर, जारखन, ओडिशा, वेस्ट बंगॉल, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश इन ही जगा पर ये जादा तर देखने को मिलते हैं क्योंकि यहाँ पर देखो क्या होता है कि left wing extremism की भी यहाँ पर आप कह सकते हो काई-काई articles हम लोगों ने पहले cover कर रहे हैं कि उनकी भी गलती नहीं बताए जाती है उन्हें तो यह बोला जाता है कि उनकी जमीन चीन ली है या फिर ऐसी उनके साथ situation होगी है कि उनको यह बनने पर मजबूर कर दिया गया है इनको काफी सारी states से बाहर निकाला 36 गड़ से बाहर निकाला काफी हद तक हम लोग खतम कर चुके हैं इसको लेकिन फिर भी हम लोग को और भी जादे इन extremism लोगों को खतम करना पड़ेगा ठीक है यह चीज़ यहाँ पर बोली गई और उसके बाद आप देखोगे जो border security force है इंडो टिबिदन border police है इन सबने मिलकर काफी हद तक इन moist को खतम कर दिया है और आने वाले time में हम लोग को और भी यह करना पड़ेगा ना उसके बाद यहाँ पर training और measures तो देने के अलावा हम लोग को क्या करना पड़ेगा आप लोग देख सकोगे जो security force है उसने काफी सारे जवान अपने खो दिये थे 2009 के अंदर 2010 के अंदर मैंने अभी बताया 76 CRPF जो है जवान की death हो गई थी एक terrible attack देखने को मिला था 2010 के अंदर यानी 2008 2009 2010 के अंदर यह जो left wing extremism है यह काफी हद तक देखने को मिलते थे यानी इने mouse भी कहते हैं हम लोग तो mouse भी बहुत सारे देखने को मिल जाते थे उस समय और यहाँ पर cases भी बहुत सारे हम लोग देखते थे पहले ठीक है उसके बाद आप देखोगे 2019 के अंदर भी यहाँ पर situation देखने को मिली थी अब हम लोग क्या कर रहे हैं हम लोगों ने काफी हद तक इन लोगों को हटा दिया है काफी हद तक इन लोगों को खतम कर दिया है और आने वाले उत्रब्रदेश यहाँ यहाँ पर तो यहाँ पर हम लोगो को step उठाना पड़ेगा security forces को यहाँ पर लगाना पड़ेगा ताकि हम इनको खतम कर सके हैं क्योंकि यहाँ पर यह है कि हम लोग क्या क्या कर सकते हैं इनको खतम करने के लिए तो security forces को बढ़ा दो उन्हों जगा पर इन लोग को पूरी तरह से wipe out करने के लिए ठीक है साथ ही साथ आपको अपनी upgrade technical intelligence को आपको upgrade करना पड़ेगा अगर इनसे tackle करना है तो उसके बाद यहाँ पर यह बताए गया कि यहाँ पर issue of funds का भी बहुत है fund का issue देखने को मिलता है कि भाई अगर हम बात करें इस से हट कर दूसी चीज़ के ओपर बात करें जो left wing extremism है आज के time पर भाई इन्हें fund भी मिल जाता है क्योंकि अगर इन्हें fund नहीं मिलेगा तो यागे grow नहीं करेंगे किन-किन जगा पर जिन्हें deploy करा जा रहा है ठीक है यानि कि अगर हम एक्जाम्पिल करें 36 गर्ड उतरप्रदेश यहां यहां पर left wing extremism सबसे जादा है तो यहां पर क्या करना पड़ेगा जो हमें जवान है उनको deploy करना पड़ेगा deploy करना पड़ेगा और साथी साथ उन्हें extra हमें skills देनी पड़ेंगी extra उनकी security के ओपर काम करना पड़ेगा क्योंकि पहले भी काफी जवान हमारे इन चीजों को लेकर शहीद हुए है तो यह था कुछ article यहां पर left wing extremism से related उसके बाद यहां पर एक article छोटा सा आप लोग को यह दिखेगा data point data point के अंदर यह बताया जा रहा है आज के time पर जो justice है वो काफी साथे delay हो रहा है ठीक है आप कह सकते हो cases pending पड़े हो है लागों cases pending पड़े हो है और यहां पर जो है आप कह सकते हो delay पर delay होता चले आता है जो justice है नियाई नहीं मिल पाता किसी को जल्दी क्यों क्योंकि यहां पर जो court के judges की position ही खुदी vacant पढ़ी है खाली पढ़ी है अगर हम लोग court के judges को ही यहां पर इनकी positions को यहां पर जो यह vacancy है इनको ही नहीं अच्छी तरीके से fulfill कर पा रहे है तो कहां से cases आगे जाके solve हो पाएंगे ठीक है तो सबसे पहला step क्या करना पड़ेगा यह जो vacancies है इनको fulfill करना पड़ेगा ठीक है देन ही तो हम लोग आगे इत्तों चीजों को tackle कर पाएंगे तो काफी सारे cases आज के टाइम पर पेंडिंग आप लोग देख पाओगे और साथी साथ इसमें cases तो पेंडिंग है ही है position यानि vacancy भी काफी सारी पेंडिंग है और यहां पर आप देख पाओगे कि इनी वजासर जो है यह situation create हो जाती है तो इसे के साथ होता है आज कमरा न्यूस पेपर अनलेसस फूरी तरह समापत आई होप आप लोगों सारी चेक क्लेर हो गए होगी मिलेंगे आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए बाबाए है वा नाइस टे